हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। दोस्तों आज हम बना रहे हैं सर्दी स्पेशल लड्डू। आज हम बनाएंगे गोंद के लड्डू। गोंद के लड्डू के फ़ायदे अनेक होते हैं, बहुत ही टेस्टी होता है, साथ ही साथ हम बहुत ही आसान तरीके में बनाएंगे। कमर दर्द, जोड़ों के दर्द और बच्चों के हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, दिमाग के लिए भी बहुत बढ़िया होता है। तो बिना किसी देरी के चलिए गोंद के लड्डू बनाना शुरू करते हैं। लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मोटे तले की कढ़ाई ले लेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ दो टेबलस्पून घी और घी को हम अच्छी तरीके से मेल्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा घी अच्छा मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे गोंद। ये देखिए दोस्तों, गोंद हम एक बोल के हिसाब से डालेंगे, पर हम एक एक चम्मच करके डालेंगे। इससे क्या होगा, हम एक एक चम्मच करके डालेंगे तो हमारे गोंद बहुत ही अच्छी तरीके से फूल पाएंगे। अगर हम एक साथ डाल देंगे तो बहुत सारे गोंद अच्छे से फूल नहीं पाएंगे, इसलिए हमें गोंद को एकदम फुलाना ज़रूरी है। एक एक चम्मच डाल के हम एक बोल के गोंद पूरे के पूरे अच्छी तरीके से फुला लेते हैं। अब मैं सभी गोंद को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेती हूँ। दोस्तों गोंद हमने यहाँ पे फ्राई कर लिया है। अब एक हम ले लेते हैं दूसरा पैन। इसमें मैं डाल रही हूँ डेसिकेटेड कोकोनट। अगर दोस्तों आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट ना हो तो आप फ्रेश नारियल को अच्छी तरीके से ग्रेट करके उसे ड्राई रोस्ट कर सकते हैं। ये मैंने एक बोल के हिसाब से लिया था। अब ये देखिए दोस्तों, ये डेसिकेटेड कोकोनट का कलर भी चेंज हो गया और बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है। इसको भी हम निकाल के साइड में कर लेते हैं। उसी पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा घी और घी को अच्छी तरीके से मेल्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा घी अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे मखाने। तो दोस्तों दो बोल के हिसाब से हम इसमें मखाने डाल देते हैं और इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे मखाने भी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं, इसको भी हम निकाल लेते हैं। उसी पैन में हम थोड़ा सा घी और डाल लेते हैं और अब हम इसमें हमारे सारे ड्राई फ्रूट्स अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेते हैं या फ्राई कर लेते हैं। दोस्तों तो ड्राई फ्रूट्स मैंने यहाँ पे लिए हैं बादाम, काजू, किशमिश। ये सब मैंने आधा आधा बोल के हिसाब से लिया है।
तो यहाँ पे हमारे ड्राई फ्रूट्स भी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं, तो इसको भी हम निकाल के सेपरेट कर लेते हैं। अब दोस्तों हमारे यहाँ पे गोंद अच्छी तरीके से ठंडे हो चुके हैं और जब हमारे गोंद अच्छे ठंडे हो जाएंगे तब हम उसे अच्छी तरीके से फोड़ लेंगे। तो यहाँ पे हम कटोरी की सहायता से इसे अच्छी तरीके से क्रंच कर लेते हैं। अब दोस्तों मैं आपको इसकी साउंड दिखाती हूँ, इससे आपको पता चलेगा कि हमारे गोंद कितने ज़्यादा क्रंची बने हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से फूले हैं। तो यहाँ पे गोंद को अच्छी तरीके से हमने क्रश कर लिया है। अब दोस्तों जो हमने मखाने लिए थे जिन्हें हमने फ्राई किया था उसे हम एक मिक्सी जार में डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से हम इसका मिक्सचर तैयार कर लेते हैं। अगर आपके पास मखाने अवेलेबल ना हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, पर मखाने के बहुत सारे गुण होते हैं तो आप इसको ज़रूर डालिएगा। तो यहाँ पे हमने मखाने को भी अच्छे से क्रश कर लिया। ये देखिए इस तरीके से हम थोड़ा सा दरदरा रखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम कढ़ाई ले लेते हैं। कढ़ाई में हम डालेंगे घी। तो ये मैंने डाल दिए हैं दो चम्मच के हिसाब से घी। दोस्तों क्योंकि हम ये गोंद के लड्डू बना रहे हैं इसलिए इसमें घी बहुत ज़्यादा है और जितना आप घी डालेंगे उतने ही आपके लड्डू फ़ायदेमंद बनेंगे। और ऐसा तो है नहीं कि हम सारे लड्डू एक साथ खा लेंगे, हम एक एक करके हमें एक लड्डू एक दिन में खाना है। अब ये मैंने जिस कटोरी से गोंद लिया था उसी कटोरी से मैंने तीन बोल के हिसाब से ले लिया है आटा। अब हम आटे को अच्छी तरीके से भुनेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना आ जाए, इसकी खुशबू एकदम एरोमेटिक ना हो जाए, तब तक हम इसे अच्छी तरीके से भुनेंगे। तो दोस्तों आटे को अभी भुनते भुनते करीबन पाँच से छः मिनट हो गए हैं। इस समय मुझे थोड़ा सा घी कम लग रहा है तो मैं इसमें एक चम्मच और घी और डाल देती हूँ। अब इसे और अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेते हैं। अब दोस्तों आटे को हमने भुनते भुनते करीबन पंद्रह मिनट हो गए हैं और आटे को मैंने लो फ्लेम पे भुना था। तो आप अब आप देख ही सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है और इसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। जब इसकी खुशबू भी अच्छी आने लग जाए, कलर चेंज हो जाए, तो इसका मतलब आपका आटा अच्छी तरीके से भुन चुका है। अब ये गोंद जिसमें क्रश करा है हमने, इसी में हम हमारा आटा डाल लेते हैं और इस तरह की एक बड़ी सी हम परात लेंगे जिसमें हम सारा मिक्सचर एक साथ कर सकें। तो आप देख रहे हैं आटा डालने के बाद हम इसको फैला लेंगे ताकि हमारा आटा भी थोड़ा रूम टेम्परेचर में आ जाए।
अब हम इसमें डाल देते हैं ड्राई फ्रूट्स जिन्हें हमने पहले से फ्राई कर लिया था, और इसमें डाल देंगे हमारा भुना हुआ डेसिकेटेड कोकोनट जिसे हमने पहले ही भुन लिया था। अब हम इसमें डाल देंगे मखाने का मिक्सचर जिसे हमने पहले से मिक्स कर लिया था। आपके घर में जो भी चीज़ें अवेलेबल हो आप उसी से इन्हें बनाइएगा। बहुत सारे लोगों के घर में ये डेसिकेटेड कोकोनट नहीं होते तो आप फ्रेश कोकोनट को भी ग्रेट करके इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे वन फोर टीस्पून इलायची पाउडर, इससे इसका फ्लेवर भी इन्हांस होगा और साथ ही साथ बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। अब हम इस मिक्सचर को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। अभी हमने मिक्सचर मिक्स कर लिया है, अब हम इसको साइड में रख लेते हैं, थोड़ा ये रूम टेम्परेचर में आ जाए। और ये लास्ट वाला प्रोसेस अब हम करेंगे, ये प्रोसेस हमें सबसे लास्ट में ही करना है। अब हम बनाएंगे गुड़ की चाशनी। वैसे तो दोस्तों इससे पहले भी मैंने गोंद के लड्डू बनाए थे, पर उस टाइम मैंने चीनी में बनाए थे। दोस्तों गुड़ कितना फ़ायदेमंद होता है ये तो हमें पता ही है, इसलिए आज हम गुड़ से बनाएंगे ताकि हमारे गोंद के लड्डू और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाए। तो यहाँ पे मैंने चार बोल के हिसाब से गुड़ डाला था और इसमें आधा बोल हमने डाला है पानी। अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और हमें गुड़ को पानी में अच्छी तरीके से सिर्फ घोलना ही है। अब हम इसमें एक टीस्पून के हिसाब से घी डाल देते हैं। इससे क्या होगा कि जो हमारी गुड़ की चाशनी बन रही है इसमें एक शाइनी अपीयरेंस आ जाएगा। अब जैसे ही आपके गुड़ की चाशनी में एक बॉयल आ जाए तो इसका मतलब आपकी गुड़ की चाशनी एकदम तैयार है। तो यहाँ पे देखिए इसमें एक बॉयल आ चुका है, चाशनी एकदम तैयार है। अब हम जो भी प्रोसेस करेंगे वो हम जल्दी जल्दी करेंगे, क्योंकि आपको तो पता ही है गुड़ ठंडे होने में ज़्यादा टाइम नहीं लेता है। अब हम इसमें जल्दी से हमारी गुड़ की चाशनी डाल देते हैं और एक स्पून की सहायता से इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। दोस्तों जब आप इसे मिक्स करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि अरे हमने चाशनी तो ज़्यादा डाल दी है, पर गुड़ बहुत जल्दी ठंडा होने लग जाता है। इसलिए अगर आपको लगे कि आपका ये बैटर थोड़ा गीला हो रहा है तो डरने की कोई बात नहीं है। जैसे जैसे ये टाइम जाएगा वैसे वैसे ये टाइट होने लग जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और चाशनी हमने एकदम परफेक्ट डाली है इसमें।
एक बारी मिक्स करने के बाद अब चलिए हम फटाफट से हमारे गोंद के लड्डू बनाना शुरू कर देते हैं। लड्डू बनाने के लिए आप चाहें तो अपनी पूरी फैमिली का हेल्प ले सकते हैं, उससे क्या होगा, लड्डू तो जल्दी बनेंगी और आपका ये गुड़ की चाशनी जल्दी से टाइट नहीं होगी। और अगर हम सबके साथ बनाएंगे तो हमें मज़ा भी बहुत आएगा। तो ये देखिए हमारा पहला गोंद का लड्डू बनकर तैयार है। बिल्कुल इसी तरीके से मैं अपने सारे गोंद के लड्डू बना लेती हूँ। दोस्तों, बहुत ही हेल्दी और सेहत से भरपूर हमारे ये गोंद के लड्डू बनकर तैयार है। एक लड्डू आप एक दिन में ज़रूर खाइएगा, एक से दो भी खा सकते हैं, ये आपके ऊपर है। आज गोंद की लड्डू की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आपको मिले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले। बाय दोस्तों, वापस मिलूंगी ऐसी ही एक नई और इनोवेटिव रेसिपी के साथ।